सुप्रभात बच्चों, आज हम नन्हे नन्हे बच्चे हैं इस कविता का अध्ययन करेंगे। यह कविता सोहनलाल द्विवेदी जी ने प्रस्तुत की है और इस कविता द्वारा जो छोटे छोटे बच्चे हैं अपनी भारत माता के लिए अपनी भक्ति का उजागर कर रहे हैं, अपने अपने देशभक्ति के लिए वो किस तरह से गर्व महसूस करते हैं, अपने देश पर किस तरह से वो गर्व महसूस करते हैं, यह उन बच्चों के द्वारा दिखाने की कोशिश की है। तो चले देखते हैं, हम कविता की ओर चलेंगे। हम नन्हे नन्हे बच्चे हैं, नादान उम्र के कच्चे हैं, पर अपनी धुन के सच्चे हैं, जननी की जय जय गाएँगे, भारत की ध्वजा उड़ाएँगे। यहाँ पर इस पंक्तियों में बच्चों ने कहा है कि हम क्या है, नन्हे नन्हे, यानी नन्हे यानी क्या, हम छोटे छोटे बच्चे हैं, नादान उम्र के कच्चे हैं। नादान यानी हम इतने छोटे हैं कि अभी हमें कुछ समझ में नहीं आता है। नादान यानी ना समझ, ना समझ, हम ना समझ उम्र के क्या हैं, छोटे बच्चे हैं, पर अपनी धुन के सच्चे हैं। अपनी धुन, धुन यानी क्या, लगन, अपनी जो देश के प्रति लगन है उसके लिए हम क्या है, सच्चे हैं। हम हमारी दे हमारी जो भक्ति है वो क्या है, सच्ची है। जननी की जय जय गाएँगे, भारत की ध्वजा उड़ाएँगे। जननी यानी कौन, हमारी भारत माता, हमारी माता। जननी यानी कौन, माता। वो कहते हैं कि हम अपनी भारत माता के, भारत माता की जय जय गाएँगे और अपने देश का जो तिरंगा है, ध्वजा है, उसको हम उड़ाएँगे। दूसरा पैराग्राफ, अपना पथ कभी ना छोड़ेंगे, अपना प्राण कभी ना तोड़ेंगे, हिम्मत से नाता जोड़ेंगे, हम फिर हम हिमगिरी पर चढ़ जाएँगे, भारत की ध्वजा उड़ाएँगे। अपना पथ कभी ना छोड़ेंगे। अपने पथ यानी क्या, पथ यानी रास्ता, हमारा जो सच्चाई का रास्ता है हम उसे कभी भी नहीं छोड़ेंगे, कभी भी गलत रास्ते पर हम नहीं चलेंगे, हम सिर्फ सच्चाई का रास्ता ही अपनाएँगे, उसे कभी छोड़ेंगे नहीं। अपना प्रण कभी ना तोड़ेंगे। प्रण यानी क्या, जो शपथ हम लेते हैं, प्रतिज्ञा, जो शपथ है अपने देश के लिए जो बच्चों ने प्रतिज्ञा ली है, उसे हम कभी नहीं तोड़ेंगे। प्रतिज्ञा यानी प्रॉमिस, प्रतिज्ञा यानी क्या? प्रॉमिस। उस प्रॉमिस को हम कभी भी नहीं तोड़ेंगे। हिम्मत से नाता जोड़ेंगे। सदा हम क्या करेंगे? न डरते हुए संकटों का सामना करेंगे, मुसीबत मुसीबतों का सामना करेंगे और अपनी हिम्मत हमेशा दिखाएंगे। हिम्मत से हम हमेशा नाता रखेंगे। हम हम हिमगिरी पर चढ़ जाएंगे। हम हिमगिरी, हिमगिरी यानी क्या? हिमालय के पर्वत पर चढ़ जाएंगे। हम हिमालय के पर्वत पर चढ़ जाएंगे, भारत की ध्वजा उड़ाएंगे। हम इतना हमारा ध्वजा ऊंचा करेंगे कि हम हिमालय की पर्वत जितना हम ऊंचा उड़ेंगे और भारत माता का ध्वजा उड़ाएंगे। यानी कि हम हमारे देश का नाम इतना बड़ा करेंगे, इतना रोशन करेंगे कि हिमगिरी जितना वो भी क्या होगा, ऊंचा होगा। इतने हम अच्छे अच्छे कार्य करेंगे और अपने देश का नाम रोशन करेंगे। हम वो अपने भारत माता के लिए अपनी देशभक्ति को किस तरह से उजागर करते हैं। अपने देश के लिए क्या करेंगे वो? अपने देश का नाम इतना बड़ा करेंगे कि वो हिमगिरी यानी हिमालय पर्वत से भी बड़ा हो जाएगा और हमारा जो तिरंगा है उसे भी हम इतना ही ऊंचा उड़ाएंगे। लास्ट, हम भय से कभी न डोलेंगे, हम भय से कभी न डोलेंगे, अपनी ताकत को तोलेंगे, माता के बंधन खोलेंगे, हम इसकी शान बढ़ाएंगे, भारत की ध्वजा उड़ाएंगे। भय यानी क्या? भय का मतलब क्या होता है? डरना। जो घबराहट हमारे मन में रहती है, जो डर हमारे मन में रहता है, उससे हम कभी भी नहीं हारेंगे। हम भय के सामने कभी भी डर कर नहीं भागेंगे। अपनी ताकत को तोलेंगे। हम डर के सामने अपनी ताकत को क्या करेंगे? तोलेंगे। अपनी ताकत को, अपनी हिम्मत को, अपने साहस को दिखाएंगे। माता के बंधन खोलेंगे। माता के बंधन खोलेंगे यानी क्या? जो हमारे भारत माता के ऊपर जो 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 बंधन है उसे हम क्या करेंगे? ज़रूर खोलेंगे। उसे उन्हें कोई भी दाग नहीं लगने देंगे। इतने अच्छे हम कार्य करके हमारे भारत माता का नाम रोशन करेंगे। हम इसकी शान बढ़ाएंगे। अपने कार्यों से, अपने देशभक्ति से हम अपने भारत माता की, अपने देश की शान हमेशा बढ़ाते रहेंगे और भारत की ध्वजा उड़ाएंगे। इस तरह से हम क्या करेंगे? अपने भारत की ध्वजा हमेशा ऊंचाई पर उड़ाएंगे।
यह नन्हे नन्हे बच्चों ने क्या किया है, अपने देश के लिए अपनी देशभक्ति को उजागर करने की कोशिश की है कि किस तरह से वो नन्हे नन्हे बच्चे हैं, ना समझ है, लेकिन जो देश के प्रति उनकी भक्ति है वो क्या है, सच्ची है। अब वो बहुत ही मन से वो अपने देश के प्रति भक्ति रखते हैं और उन्हें लगता है कि उन्हें वो क्या चाहते हैं कि जो हमने प्रतिज्ञा अपने देश के लिए की है उसे हाँ उसे वो कभी नहीं तोड़ेंगे और वो हमेशा सच्चाई का रास्ता अपनाएँगे और क्या करेंगे, अपने डर को हमेशा के लिए बाहर निकालेंगे और हिम्मत से काम लेंगे। इस तरह से वो अच्छे अच्छे काम करके हमेशा अपने देश का नाम ऊंचाई पर रखेंगे। यह कविता यहाँ पे संपन्न होती है और इस कविता का उद्देश्य है, इस कविता से हमें यह सीख मिलती है कि हमारे मन में देशभक्ति की भावना को जागृत होना तथा विषम परिस्थिति में भी साहस, धैर्य, बुद्धि और लगन से कार्य करने की प्रेरणा यह कविता हमें देती है। धन्यवाद।